अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to the Student's Platform. Viewers, आज हम पढ़ेंगे सेल्फ आइडेंटिफिकेशन और सेल्फ एस्टीम। ये दो टॉपिक्स हैं अप्लाइड Psychology के। इनके अंदर जो डिफरेंट है ना, कुछ कंफ्यूजिंग है, मतलब कि अगर आप लोग इनको अलग-अलग पढ़ते हैं ना तो आपको इसकी समझ नहीं आएगी। इसलिए मैंने इनको डिफ्रेंशिएट करने के लिए, ताकि दोनों का कॉन्सेप्ट जो है वो मर्ज ना हो आपस में, एक टेबल आप लोगों के सामने बना दिया है। ये चीज़ आप लोगों को इन दोनों का कॉन्सेप्ट जो है वो अच्छी तरह क्लियर हो जाएगा इस चीज़ से। सबसे पहले सेल्फ आइडेंटिफिकेशन को देखते हैं। कोई भी बंदा अपने बारे में क्या जानता है, एक बंदे की मेंटल इमेजेस, ख्यालात जो वो अपने बारे में बनाता है, ये पॉजिटिव भी हो सकते हैं, ये नेगेटिव भी हो सकते हैं। इसमें किसी भी चीज़ की इंफॉर्मेशन आ सकती है। हम सेल्फ आइडेंटिफिकेशन की बात कर रहे हैं। एग्जाम्पल से आपको ये चीज़ क्लियर हो जाएगी। जिस तरह एक बंदा है, अपने बारे में सोचता है कि वो मोटा है, वो पतला है, वो लोगों से मिलने जुलने वाला है, वो शाय है, या सोच लें कि आपके जहन में कि आप बहुत मोटे हैं, आप बहुत पतले हैं, कमज़ोर हैं, बहुत ज़हीन हैं, बहुत तेज़ रफ्तार हैं, यानी कि ये चीज़ें जितनी भी इंसान की सिफ़ात है ना, जो अपने बारे में वो बनाता है, सोचता है, जो उसके जहन में होती हैं, ये सारी सेल्फ आइडेंटिफिकेशन है, उसकी पहचान है। दूसरी चीज़ है सेल्फ एस्टीम। एक बंदा अपने बारे में क्या महसूस करता है, आइडेंटिफिकेशन थी जानता है, और फ़र्क देखें, एस्टीम क्या है, क्या महसूस करता है, अपने बारे में बिलीव्स और फीलिंग्स का जो मजमुआ रखता है वो सेल्फ एस्टीम है। ये हाई भी हो सकती है, ये लो भी हो सकती है। मैंने आपको कहा था कि सेल्फ आइडेंटिफिकेशन जो है ये हाई और पॉजिटिव और नेगेटिव होती है, यानी कि एक बंदा अपने आप को अच्छा भी समझ सकता है, बुरा भी समझ सकता है, यानी पॉजिटिव नेगेटिव आ गई। लेकिन एस्टीम जो है पॉजिटिव नेगेटिव नहीं होती, ये हाई या लो होती है। किस तरह एक बंदे की आप इंसल्ट करते हैं, उसको बहुत ज़्यादा फील होती है, उसी लेवल की इंसल्ट अगर किसी और बंदे की की जाए, हो सकता है उसको लेवल इतनी उसको फील ना हो, यानी कि ये डिफरेंट आ गया, हाई और लो एस्टीम की वजह से ये चीज़ होती है। इसके अंदर बंदा सेल्फ एस्टीम में ख़ुद की वैल्यू को जज करता है, इवेल्युएट करता है। सेल्फ कंसेप्ट में तो वो ख़ुद के बारे में ख्यालात रखता था ना, लेकिन सेल्फ एस्टीम में वो ख़ुद को दूसरों की नज़र से देखता है। मसलन मेरे दोस्त मुझे पसंद करते हैं, मुझे प्यार करते हैं, या सब मेरे से नफ़रत करते हैं, ये चीज़ें जो हैं सेल्फ एस्टीम के अंदर आती हैं। आइडेंटिफिकेशन और एस्टीम दोनों को मैं एक दफ़ा फिर डिफ़ाइन कर देता हूँ। सेल्फ आइडेंटिफिकेशन में कोई भी बंदा अपने बारे में क्या जानता है, एक बंदे की मेंटल इमेजेस, ख्यालात जो वो अपने बारे में बनाता है, ये पॉजिटिव भी हो सकते हैं और नेगेटिव भी। इसमें किसी भी चीज़ की इंफॉर्मेशन होती है। जिस तरह सोशली कह लें कि बंदा लोगों से मिलने जुलने वाला है या शाय है, फिज़िकल कह लें बंदा मोटा है या पतला है। जिस तरह मैं बहुत मोटा हूँ, मैं बहुत पतला हूँ, मैं बहुत ज़हीन हूँ, मैं बहुत तेज़ रफ्तार हूँ, ये सारी चीज़ें सेल्फ आइडेंटिफिकेशन में आती हैं।
दूसरी चीज़ है सेल्फ इस्टीम। एक बंदा अपने बारे में क्या महसूस करता है, अपने बारे में बिलीव्स, फीलिंग का मजमुआ जो है वो उसकी सेल्फ इस्टीम है। ये हाई भी हो सकती है, ये लो भी हो सकती है। खुद की वैल्यू को जज करना, खुद को इवेल्युएट करना लोगों की नज़र में कि उसको लोग कैसे देखते हैं। सेल्फ एस्टीम कॉन्सेप्ट में, सेल्फ आइडेंटिफिकेशन में तो वो खुद के बारे में ख्याल रखता है, लेकिन एस्टीम में वो खुद को दूसरों की नज़र से देखता है। मिसाल वही कि मेरे दोस्त मुझे कैसा देखते हैं, मुझे पसंद करते हैं या मुझे पसंद नहीं करते, मेरे से नफ़रत करते हैं, मुझे प्यार करते हैं, ये सारी चीज़ें आ जाती हैं सेल्फ इस्टीम में। सिंपली आप कह लेंगे सेल्फ आइडेंटिफिकेशन में बंदे की खुद की, बंदे को खुद अपने नज़रिए से बंदा खुद को जो देखता है, अपनी जो पहचान उसके जहन में होती है, उसको आइडेंटिफिकेशन कहते हैं। लेकिन इस्टीम के अंदर, सेल्फ इस्टीम के अंदर वो देखता है कि दूसरे लोगों के नज़रिए से वो खुद को देखता है कि दूसरे लोग उसको कैसा समझते हैं। सेल्फ इस्टीम के अंदर ये चीज़ आ जाती है। आई होप कि ये कॉन्सेप्ट आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। जल्दी मिलते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक के साथ। टिल then take care, अल्लाह हाफिज़।